Hello friends, मेरे youtube चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कक्षा 5 का जो पेपर है आपके सामने, पर्यावरण अध्ययन अध्ययन का, जिसे evs भी कहते हैं। Board exams के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। तो सभी क्या करना है आप सभी को, आप सभी को जो भी हम उत्तर बताएंगे वो आपको याद रखने हैं। सभी प्रश्नों के उत्तर आपको बताए जाएंगे, तो इसकी टेंशन आप ना करें। बस चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके रखें, जिससे आपको हर वीडियो की अपडेट टाइम से मिल सके। अगर आपको फिर भी कोई डाउट हो तो हमने नंबर शेयर कर रखे हैं, आप चाहे तो डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, आपके हर प्रश्न का जवाब दिया जाएगा। तो आइए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन है आपके सामने, आपको चित्र दे रखा है, ये देखिए। आपसे पूछा है नीचे दिए गए चित्र को देखकर बताइए कि पत्थर चट्टा के किस भाग से अंकुरण निकल रहा है। ये देखिए, ये पत्ता दे रखा है आपको और इसके हर जो किनारे हैं इसमें जितने भी, वहाँ से एक नया भाग अंकुरित हो रहा है। तो ये कौन सा भाग है, इसमें पूछा है पत्थर चट्टा किस भाग से अंकुरण निकल रहा है, तो पत्ती से। और जो इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट हैं वो भी देख सकते हैं, इसका आंसर रहेगा लीफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नीचे दिए गए चित्र को देखकर बताइए ये दृश्य कौन सा है। तो ये देखिए, पानी में कार डूबी हुई है और इधर लोग हैं, तो एक तरीके से क्या आई हुई है, बाढ़ आई हुई है। तो उत्तर रहेगा आपका बांध जल भराव क्षेत्र का। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, दिए गए जलीय जंतु और पौधे के चित्र को देखकर निम्नांकित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। देखिए आपको किस किस के चित्र दे रखे हैं, मछली, मगरमच्छ, कछुआ और कमल के फूल के। तो आपसे पूछा है ऊपर दिए गए चित्र में कौन कौन से जंतु दिखाई दे रहे हैं, तो कौन कौन से हैं, मछली, मगरमच्छ और कछुआ। नेक्स्ट है ऊपर दिए गए चित्र में कौन कौन से जंतु केवल पानी के अंदर रहते हैं। इसमें देखिए क्या पूछा है, केवल पानी के अंदर। तो केवल पानी में तो मछली रहती है, बाकी मगरमच्छ भी बाहर आ जाते हैं और कछुए भी बाहर आ सकते हैं। तो आपका उत्तर रहेगा मछली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मछली की कोई एक विशेषता लिखिए जिसके कारण वह तैर पाती है। तो मछली के क्या है, गलफड़े होते हैं मछली के पास, जिनकी वजह से वह पानी में तैर पाती है, गलफड़ों के कारण। नेक्स्ट है आपको ये देखिए मानचित्र दे रखा है राजस्थान का और इसमें पूछा है चूरू के पास के तीन जिले, चूरू के पड़ोसी तीन जिलों के नाम पूछे हैं आपसे। तो ये देखिए ये चूरू है, इसके पास के कौन से ज़िले हैं, कोई से भी तीन जिलों के नाम लिख दीजिए आप। बीकानेर, गंगानगर, हनुमानगढ़, झुंझुनू, सीकर, नागौर, ये छः ज़िले हैं। तो आपको सिर्फ तीन के नाम लिखने हैं। और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, जिससे आपको हर वीडियो की अपडेट मिल सके। डिस्क्रिप्शन में हमने whatsapp ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, तो जाएं और फटाफट से ज्वाइन कर लें उसको, क्योंकि वहाँ से आपको सारी अपडेट, पीडीएफ वगैरह मिलती है। फिर भी अगर आपको कोई डाउट हो तो ये हमारा नंबर है, आप बेझिझक हमें मैसेज कर सकते हैं। तो आइए बढ़ते हैं आगे।
नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, जीजाबाई के जीवन से आपको कौन-कौन सी तीन सीख मिलेंगी या फिर आप लेना चाहेंगे? तो देखिए, जीजाबाई अपने गुणों, वीरता और मूल्यों के लिए जानी जाती थी। जो गुण उन्होंने अपने शानदार बेटे को दिए थे, उन्होंने स्वराज्य के मुद्दे का समर्थन किया और शिवाजी महाराज को हिंदवी स्वराज की स्थापना के लिए शत्रु मराठा गुटों को एकजुट करने में मदद की और प्रेरित किया। तो हम कौन-कौन से सीख लेना चाहेंगे? गुणों की, वीरता की, मूल्यों की, इनके बारे में हम सीख लेना चाहेंगे। नेक्स्ट है, इग्लू किसे कहते हैं? तो इग्लू कहते हैं एक इग्लू जिसे स्नो हाउस या स्नो हट के रूप में भी जाना जाता है, एक प्रकार का आश्रय है जो बर्फ से निर्मित होता है। तो इसे आप क्या कह सकते हैं? बर्फीला घर भी कह सकते हैं, जिसे आमतौर पर बर्फ के उपयुक्त होने पर बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बाढ़ से लोगों को होने वाले कोई दो नुकसान लिखिए। तो ये देखिए, बाढ़ एक विनाशकारी घटना है जिससे जान माल का भारी नुकसान होता है और संपत्ति, बुनियादी ढांचे और सार्वजनिक उपयोगिताओं का भी नुकसान होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे पूछा है, संयुक्त परिवार विषय पर आयोजित भाषण प्रतियोगिता में प्रतिभागी के रूप में संयुक्त परिवार के तीन पक्ष के रूप में तीन वाक्य लिखने हैं आपको, परिवार के पक्ष में तीन वाक्य। तो ये देखिए, संयुक्त परिवार में घर और वहाँ रह रहे लोगों की देखभाल के लिए एक मुखिया होता है जो परिवार का सबसे बड़ा सदस्य होता है। परिवार के किसी भी फैसले में सभी लोगों की राय ली जाती है, हालांकि अंतिम निर्णय परिवार का मुखिया ही करता है। संयुक्त परिवार में सभी का खाना एक साथ ही बनता है, लोग एक साथ ही खाना खाते हैं जिससे प्यार बढ़ता है। जॉइंट फैमिली में परिवार के बड़े लोग मिलकर घर का खर्च चलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ, कृमि संक्रमण से बचाव के लिए आप क्या करेंगे? तो हम क्या करेंगे? स्वच्छ शौचालय का उपयोग करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसमें आपसे पूछा है, प्रश्नों के उत्तर देने हैं आपको। पहला है, कोष्टक में दिए गए खेलों को छांटकर इंडोर खेल और आउटडोर खेल तालिका में लिखिए। ये आपके खेल दे रखे हैं आपको, हॉकी, टेबल टेनिस, बैडमिंटन और कबड्डी। कौन कौन से खेल हैं जिनको आप अंदर खेल सकते हैं और जिनको बाहर खेल सकते हैं। तो ये देखिए, हॉकी हुआ आपका, हॉकी और कबड्डी आप आउटडोर गेम है, टेबल टेनिस और बैडमिंटन इंडोर गेम है। तो इंडोर के लिए मैंने आई लिख दिया है और आउटडोर के लिए ओ लिख देता हूँ, यहाँ से आप याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, वृक्षों को संरक्षित करने के लिए क्या-क्या किया जाना चाहिए? आप सभी को पता है क्या-क्या किया जाना चाहिए। उनके बाड़ेबंदी की जानी चाहिए जिससे कोई भी पशु वगैरह उनको नहीं खाएं, और उनमें टाइम टू टाइम पानी देना चाहिए जिससे वो फले फूले।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला है, एक थैली में रखे कागज़ के टुकड़े, सिक्का, चाबी और घास के तिनकों को नीचे दिए गई तालिका में प्लेट ए और प्लेट बी में वर्गीकृत कीजिए। तो प्लेट ए है आपकी पानी में तैरने वाली वस्तुएं और प्लेट बी है पानी में डूबने वाली वस्तुएं। तो आप सभी को पता है पानी में कौन सी चीज़ डूब जाती है, सिक्का डूब जाता है और तैरने वाली वस्तुएं, तो आप आसानी से कर लेंगे इस आंसर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे आपको सारणी दे रखी है जिनकी मदद से रोगों को उनके लक्षण से मिलान करना है आपको। आपके रोग दे रखे हैं आपको पीलिया, अतिसार, कृमि रोग और पोलियो, और रोग के लक्षण दे रखे हैं। आपको क्या करना है, मिलान करना है। पीलिया में क्या होता है, पीलिया में देखिए सफ़ेद रंग के दस्त, मूत्र पीला आना, आँखों और नाखून का पीला होना, उल्टियाँ होना। तो ये आपका हो गया पीलिया। पीलिया में शरीर क्या हो जाता है, पीला पड़ जाता है। नेक्स्ट है आपके कृमि रोग। कृमि रोग में क्या होता है, अतिसार। अतिसार में क्या होता है और पोलियो में क्या होता है। अतिसार में होगा आपके दिन में चार पांच बार दस्त आएंगे, पेट में मोड़े आना, जीभ और होंठ सूखना, पेशाब कम आना, ये आपके अतिसार में होगा। कृमि रोग में क्या होगा, ये देखिए पोलियो में बुखार आता है, क्या आता है आपको बताना है, बुखार रहना, सिर दर्द, जुकाम, उल्टियाँ, हाथ पैर में अकड़न, पैरों में लकवा होना, ये होगा आपका पोलियो में। और कृमि रोग में भूख कम लगना, चेहरे पीलापन, पेट में दर्द होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर ग्यारह, पशुपालन को व्यवसाय के रूप में अपनाने के लिए किन किन पशुओं को पाला जाए, उन पर आधारित कौन कौन से व्यवसाय करने की आप सलाह देंगे। तो व्यवसाय के लिए आप कोई से भी पशु पाल सकते हैं जिनसे आप बिजनेस कर सकते हैं। गाय, भैंस, भेड़, बकरी, ऊँट, घोड़े, ये सभी पाल सकते हैं, इनसे तरह तरह के व्यवसाय कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है, रात के अंधेरे में बिना किसी वस्तु से टकराए आसानी से कौन उड़ सकता है? तो आसानी से उड़ सकता है चमगादड़। नेक्स्ट है, पेट्रोलियम को रिफाइनरी में शुद्धिकरण करके कौन कौन से पदार्थ प्राप्त किए जाते हैं, किन्हीं तीन पदार्थों के नाम लिखिए। क्वेश्चन नंबर चौदह है, हम भूख लगने पर भोजन करते हैं, भोजन पचने की क्रिया का वर्णन करना, इजी क्वेश्चन है, आसानी से कर सकते हैं। दूसरा है, अचार जल्दी खराब क्यों नहीं होता, लिखिए। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, वर्षा जल को संरक्ष संग्रहित करके बताइए उसका उपयोग किस किस रूप में कर सकते हैं। वर्षा जल को संग्रहित करने की प्रक्रिया का चित्र बनाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सोलह नंबर क्वेश्चन, भोजन को व्यर्थ व बर्बाद नहीं करने के लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पर आएगा क्या। नेक्स्ट है, शहर में बहुमंजिला मकान क्यों बनाए जाते हैं।
नेक्स्ट है आपका अठारह नंबर, खेती के तरीकों में पुराने समय से अब तक आप परिवर्तन को जानने के लिए क्या-क्या प्रश्न कर सकते हैं, कोई तीन प्रश्न लिखिए। तो आपने बहुत परिवर्तन देखे होंगे, पहले हल चलते थे, आजकल ट्रैक्टर और इनसे काम हो जाता है, और भी चीज़ें हैं। नेक्स्ट है उन्नीस नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी लाइट चौराहे पर देखकर आप रुकेंगे? तो जब रेड लाइट होगी तब हम रुकेंगे। पानी के प्राकृतिक बहाव क्षेत्र में अवरोध आने पर आपदा आएगी, तो क्या आएगी? बाढ़ आएगी। नेक्स्ट है इक्कीस नंबर क्वेश्चन, नशा करके गाड़ी चलाना जोखिम पूर्ण है कैसे? बाईस नंबर क्वेश्चन है, हमारे गली मोहल्ले साफ रहें इसके लिए आप क्या क्या कर सकते हैं, कोई तीन बातें लिखिए। ये सभी आप आसानी से कर सकते हैं ये क्वेश्चन। नेक्स्ट है, सेरेब्रल पाल्सी क्या है? सेरेब्रल पाल्सी के मरीज किन परिस्थितियों से गुजरते हैं? नेक्स्ट है, बछेंद्री पाल एवरेस्ट पर कदम रखने वाली प्रथम महिला बनी, कैसे समझाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, चंद्रमा का आकार किस तिथि से किस तिथि तक बढ़ता है और किस तिथि को चंद्रमा बिल्कुल दिखाई नहीं देता? तो चंद्रमा का आकार अमावस्या से लेकर पूर्णिमा तक बढ़ता है और अमावस्या वाले दिन बिल्कुल भी दिखाई नहीं देता है। तो ये थे सारे प्रश्न और उनके उत्तर। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये हमारा व्हाट्सअप चैनल है, इसको सब्सक्राइब करके रखें और अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सअप पर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.